हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी EXAM HELPER में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम SBI clerk exam analysis 2024 करने वाले हैं, जो कि आपका 11 जनवरी का ऑल शिफ्ट का एग्जाम कंप्लीट हो चुका है। तो उसके लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकता है, क्या गुड अटेम्प्ट रह सकते हैं और चारों शिफ्ट में किस किस तरीके से एग्जाम का लेवल रहा है, वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। ये देखिए 5 जनवरी का आपको दिख रहा होगा और ये छः जनवरी का पूरा जो हमने डाटा निकाला है यहाँ पर कि किस तरीके से फर्स्ट शिफ्ट में इंग्लिश का क्या लेवल था, मैथ्स का क्या लेवल था, रीजनिंग का, इसी तरीके से सेकंड शिफ्ट में, फोर्थ शिफ्ट में किस तरीके से लेवल आपको देखने को मिला था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो थर्ड शिफ्ट और फोर्थ शिफ्ट वाले वहाँ पर जो पेपर है वो कहीं ना कहीं मॉडरेट, मॉडरेट टू हार्ड भी देखने को हमें मिला है, क्योंकि यहाँ पर ये और ये तो लगभग एक समान चल रहे थे इंग्लिश और रीजनिंग, बट जो मैथ्स है कहीं ना कहीं अपना रूप बदल रहा था। इसमें कुछ ऐसे हार्डली क्वेश्चन आ रहे थे, जैसे सिंप्लीफिकेशन हो गया, उसमें रूट्स वाले क्वेश्चन आ रहे थे, डी आई हो उसमें काफ़ी लेंथी लेंथी क्वेश्चन देखने को मिले थे, अर्थमेटिक हो गया वो भी आपको काफ़ी लेंथी देखने को मिल रहे थे। तो मैथ्स जो है सभी शिफ्ट में हमको यहाँ पर चेंज देखने को मिला, बाकी इंग्लिश और रीजनिंग में ज़्यादा हमें चेंज देखने को नहीं मिला है। बट मैं यही कहूँगा क्योंकि इसमें नॉर्मलाइजेशन होता है तो थर्ड शिफ्ट और फोर्थ शिफ्ट जो है उसको ज़्यादा यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है। ये 6 जनवरी का आप इसको देख लेना। हम बात कर लेते हैं इलेवंथ जनवरी की। तो इलेवंथ जनवरी में आप देखिए यहाँ पर फर्स्ट शिफ्ट है। फर्स्ट शिफ्ट की इंग्लिश जो आई थी वो ईजी टू मॉडरेट देखने को मिली थी, मैथ्स भी ईजी टू मॉडरेट थी, रीजनिंग भी ईजी आपको देखने को मिली थी। सेकंड में ईजी टू मॉडरेट, मैथ्स वहीं आपको थोड़ी सी मॉडरेट साइड देखने को मिली, रीजनिंग फिर से ईजी। इसके बाद थर्ड शिफ्ट की बात करें तो इंग्लिश जो थी वो ईजी टू मॉडरेट थी, वहीं मैथ्स की बात करें तो ये भी आपको मॉडरेट साइड देखने को मिला था। रीजनिंग भी यहाँ पर ईजी टू मॉडरेट हो गई थी क्योंकि पजल में कुछ लेंथी पजल भी यहाँ पर एक दो देखने को आपको मिली थी। यहाँ पर फोर्थ शिफ्ट की बात करें तो ईजी टू मॉडरेट थी इंग्लिश, यहाँ ज़्यादातर आप बोले तो मॉडरेट साइड आपको देखने को मिली। बच्चों के काफ़ी कमेंट कम अटैम्प्ट्स यहाँ पर देखने को हमको मिलने में थे। लगभग जो बच्चों के एक एवरेज अटेम्प्ट थे वो 20 से लेकर 22 के बीच हमें देखने को मिल रहे थे। मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में ही काफ़ी कम अटेम्प्ट हुआ, बिलो 25 जो अटेम्प्ट है वो काफ़ी ज़्यादा एवरेज कैंडिडेट्स के अटेम्प्ट यहाँ पर हमें देखने को मिले हैं, क्योंकि इसमें मैथ्स मॉडरेट टू हार्ड कर दिया गया। कैलकुलेटिव काफ़ी थी, जो सिंप्लीफिकेशन है वो भी काफ़ी कैलकुलेटिव देखने को मिला, डी आई भी काफ़ी कैलकुलेटिव यहाँ पर हमें देखने को मिली थी मैथ्स की। ठीक है, बात कर लें रीजनिंग की, तो रीजनिंग भी यहाँ पर ईजी टू मॉडरेट थी फोर्थ शिफ्ट में, जिसमें एक जो पजल थी वो काफ़ी टफ थी। लगभग बच्चे ऐसा बोले थे कि मेन्स लेवल की पजल इसमें डाल दी है। तो ये था इसका इलेवंथ शिफ्ट का एनालिसिस। आप बताइए अगर आप एग्जाम देख रहे थे, अभी हम कट ऑफ डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, कट ऑफ ये है अपना अभी देखने वाले हैं, ठीक है, ऊपर। तो अगर आप देखे आए तो आप अपने अटैम्प्ट बताइएगा, है ना, और शिफ्ट डाल दिएगा कि मेरे शिफ्ट में थे और कौन सा क्वेश्चन आपको टफ लगा वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता दिएगा। कल ट्वेल्थ जनवरी तो इसका भी हम रिव्यू देंगे, तो उसके लिए आप चैनल पर बने रहिएगा। चलिए तो यहाँ से हम देख लेते हैं कि इलेवंथ जनवरी के गुड अटेम्प्ट्स या एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है। देखिए यहाँ पर जो कट ऑफ है आपकी कुछ चीज़ों पर डिपेंड, डिपेंड करेगी, जैसे वैकेंसी, वैकेंसी देखें तो लास्ट ईयर से हमें यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा संख्या में वैकेंसी अप देखने को मिली है, काफ़ी नंबर जो बढ़ा है यहाँ पर वैकेंसी के लास्ट ईयर से। लेवल भी यहाँ पर एग्जाम का अप हुआ है, तो ये भी कट ऑफ को डाउन करने में कहीं ना कहीं मदद करेगा। प्लस कॉम्पिटिशन अप है तो ये इसको टक्कर देगा, बट वैकेंसी के कंपेरिजन में देखें तो ये इसको गिरा देगा, ठीक है। कट ऑफ को वैकेंसी गिरा देगी क्योंकि वैकेंसी भी ज़्यादा हमें देखने को मिली है। लास्ट टू ईयर्स के कंपेरिजन में देखें तो वैकेंसी इस बार हमें ज़्यादा देखने को मिली है। स्टेट वाइज ये देखिए, ये कट ऑफ जो है मैं स्टेट वाइज बताऊंगा तो इस आपको थोड़ा सा डिफरेंट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है लो स्टेट कट ऑफ, यानी कि जिस जिन स्टेट में लो कट ऑफ जाती है उनका मैं ये कट ऑफ बताने वाला हूँ। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको स्टेट ये 2022 का कट ऑफ है, आप देख सकते हैं ऊपर, ठीक है। यहाँ पर देखिए ऊपर आपको दिख रहा होगा SBI clerk prelims cut off 2022। तो देखिए यहाँ पर आपको लो स्टेट कट ऑफ दिख जाएंगे, जैसे अंडमान निकोबार हो गया, दमन दीव हो गया, अरुणाचल प्रदेश, गोवा हो गया, ठीक है, 45 तक गया। इसके अलावा देखिए कर्नाटका हो गया, केरला हो गया, 68 तक आपको कट ऑफ देखने को मिली है। इसके बाद देखिए मणिपुर का आपको 49 देखने को मिल जाएगा। इसी तरीके से सिक्सटी टू पॉइंट जो टू फाइव है ये आपको किसका देखने को मिल जाएगा, तमिलनाडु का देखने को मिल जाएगा। इसी तरीके से और कट ऑफ्स आप देख सकते हैं कि सिक्किम का 66.5 है, बाकी West Bengal high cut off zone है, Uttarakhand high cut off zone है, इसके बाद उत्तर प्रदेश भी हाई कट ऑफ जोन है, त्रिपुरा हो गया आपका। इसके अलावा पंजाब देखिए काफ़ी हाई कट ऑफ जोन है। इसके बाद आपका जो उड़ीसा है वो भी हाई साइड कट ऑफ के रहता है, ठीक है। इसके अलावा हम देख सकते हैं और भी स्टेट आपको दिख रही होंगी, जैसे हरियाणा हो गया, गुजरात हो गया, है ना, यहाँ पर दिल्ली हो गया, यहाँ पर हिमाचल प्रदेश हो गया, जम्मू एंड कश्मीर हो गई। तो ये हाई स्टेट कट ऑफ होते हैं कुछ, जहाँ पर आपको कट ऑफ हाई देखने को मिली। एमपी हो गया आपका, है ना, इसके अलावा छत्तीसगढ़ हो गया, है ना, और ये आपके जो कट ऑफ होते हैं वो हाई कट ऑफ जोन होते हैं, ठीक है। तो इसी के आधार पर मैं आपको बताऊंगा कि लो कट ऑफ किस तरीके से जाएगी और हाई कट ऑफ किस तरीके से जाने वाली है। तो देखिए दोस्तों कि अगर हम लो स्टेट कट ऑफ की बात करें जो कि मैंने आपको दिखाया, तो जो जिन स्टेट में कम कट ऑफ जाता है और इस बार जिन स्टेट में ज़्यादा वैकेंसी है उसकी हम बात करें तो यूआर का जो कट ऑफ है वो मिनिमम जा सकता है पचपन, जो कि लो स्टेट कट ऑफ रहेगी। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का भी पचास के आसपास जा सकता है, एससी का फोर्टी एट और एसटी का फोर्टी फाइव, जहाँ पर लो कट ऑफ जाती है वो स्टेट है। अगर हाई स्टेट कट ऑफ की बात करें तो आपकी रेंज क्या रहने वाली है, ठीक है, यूआर की जो रेंज रहेगी वो सिक्सटी एट से एटी टू रहेगी। ज़्यादातर जो आपको कट ऑफ देखने को मिली अस्सी के नंबर में, इक्यासी और एटी टू के नंबर में आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी। वहीं ओबीसी और ईडब्ल्यूएस लगभग समान कट ऑफ जाता है इनका, तो 65 से 80 की रेंज में आपको जो high state cut off zone है वहां पर आपको इस रेंज में देखने को मिलेगी। ज़्यादातर जो कट ऑफ रहेगी वो seventy seven, seventy nine, eighty की रेंज में देखने को मिलेगी। एससी के जो कैंडिडेट हैं उनका जो कट ऑफ है आपको 65 से 75 की रेंज में आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अगर इस रेंज में आ रहा है तो बिल्कुल आप मेंस की प्रिपरेशन में लगेगी। एसटी की बात करें तो 60 से 70 के बीच में आपको अलग अलग स्टेट वाइज ये कट ऑफ देखने को मिलने वाली है। तो इस आप अपनी वैकेंसी के अकॉर्डिंग जो है वहाँ पर देखना, अगर आपके स्टेट में वैकेंसी ज़्यादा है तो कट ऑफ लो आपकी जाने वाली है। तो ये रहा आपका इलेवन जनवरी का कट ऑफ। ट्वेल्थ जनवरी का कट ऑफ देखना ना भूले। और इसके बाद हम जो है पूरा आपके लिए एक कट ऑफ लेकर आने वाले हैं जो कि आपका रहेगा पूरा, जो आपकी ऑल शिफ्ट हो चुकी हैं, यानी कि पाँच जनवरी, पाँच जनवरी, छः जनवरी और आपका इलेवंथ जनवरी और ट्वेल्थ जनवरी के चारों शिफ्ट का पूरा कल एग्जाम एनालिसिस देंगे और पूरा स्टेट वाइज अलग अलग कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पर कट ऑफ शेयर करके बताया जाएगा। तो उसके लिए चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक जरूर कर देना और नीचे कमेंट जरूर कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।